Sir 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 जो है इसी इसी कांग्रेस के युवराज ने सर क्या कहा सर कि मोदी OBC ही नहीं है। इतनी परेशानी है इन लोगों को सर, सारे अपोजिशन को, वो OBC नहीं है और उनको कहते हैं वो तेली है। आप ये समझिए कि जाति सूचक शब्द बोलने में भी एक सम्मान होता है। हमारे यहाँ उस समाज का कंट्रीब्यूशन है सर। यदि वो समाज नहीं रहता तो आज ये समझिए कि लोगों का चक, चक्का चूल्हा नहीं चलता सर, घर दरवाजा नहीं चलता सर। उन्होंने इस देश में कंट्रीब्यूट किया है सर, और कोई ऐसा गांव नहीं है जहां कि उनका कंट्रीब्यूशन नहीं है। उसके बारे में इस तरह की शब्दें बोल रहे हैं सर। मैं केवल दो दो छोटे छोटे चीज और बोलना चाहूंगा सर, मतलब और भी वक्ता हैं। एक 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 सर शारदा चिट फंड, इस इसमें सर शारदा चिट फंड की बात आई। हम लोग हम लोग जिस इलाके से हैं सर, माननीय मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने तक आप ये समझें कि बैंकिंग की स्थिति ये थी। लोग कहते हैं ना कि जनधन अकाउंट खुल गया, 50 करोड़ लोगों को जो है अकाउंट मिल गया। आप ये समझें कि किसी को फायदा हुआ या नहीं हुआ, हमारे इलाके में फायदा हुआ सर। हमारे इलाके में चूंकि बैंक के ब्रांच नहीं थे सभापति महोदय, इस कारण से लोग चिट फंड कंपनी में, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव कंपनी में या इस तरह के गुमराह करने वाले स्कीम में जो है अपना पैसा इन्वेस्ट करते थे। और यही कारण है कि बंगाल का, बिहार का, झारखंड का जो है बहुत ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि एक तो कैश डिपॉजिट रेशियो में सर जो हम लोगों का कैश जमा होता है तो उसमें जो हम लोगों का क्रेडिट और डिपॉजिट का रेशियो है, दोनों में बहुत फर्क है सर। आज भी वो 30% 35% से ऊपर नहीं आ पाया, जिसके बारे में कि रूडी जी बोल रहे हैं। रूडी जी भी बड़ा प्रयास करते हैं कि जो है क्रेडिट मिले हमारे लोगों को, हम लोग भी लगातार प्रयास करते हैं। आप ये समझें कि उसी में बंगाल में शारदा चिट फंड का एक बड़ा काम हुआ सर। मैंने आपको कहा ना कि ये सभी एक साथ इकट्ठा क्यों हो गए, और उसमें जब रेड हो रहा है सर, बंगाल में रेड हो रहा है, तो किसी मंत्री के यहां 50 करोड़, किसी के यहां 40 करोड़, किसी के यहां 20 करोड़ कैश पकड़ा रहा है सर। ये देख बंगाल की मैं बात कर रहा हूं, और, और उस पैसे का क्या यूज हो रहा है, जो मैंने आपको कहा कि जिस तरह से तिरुपति से पशुपति तक एक नक्सलिज्म हो गया था, नक्सल का एक बेल्ट बन गया था, उसी तरह से आज की डेट में पूरा का पूरा बांग्लादेशी, चाहे वो बरपेटा नौगांव से आप शुरू करिए, धुबरी होते हुए वो मालदा, मुर्शिदाबाद, किशनगंज, कटिहार, पाकुड़ और ये साहबगंज, गोड्डा होते हुए जो एक कॉरिडोर बना है सर, ये सारे पैसे इलीगल पैसे एक पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में जा रहे हैं और उसका सिंगल पॉइंट एजेंडा केवल मुस्लिम वोट बैंक है सर। यही whitepaper है, यही इस देश को बताने की आवश्यकता है कि इस तरह के जो इलीगल इलिसिट मनी है उसका क्या उपयोग हो रहा है। और अंत में सर, चूंकि हम झारखंड के हैं और 15 साल तक झारखंड और बिहार झारखंड और बिहार करप्शन से बहुत परेशान रहा सर। हमारे बच्चों का विकास नहीं हुआ, हमारे यहाँ रोड नहीं बना, हमारे यहाँ नाले नहीं बने, विस्थापन और पलायन जिसके कारण कि पूरे देश भर में जो है बिहारी लेबर हो गए हैं सर। और आज बिहार के लोग कहीं जाते हैं तो उनको, जैसे मान लीजिए कि बॉम्बे, दिल्ली, कलकत्ता, मद्रास यदि कमाने के लिए जाएं तो लोगों को लगता है कि हम पॉपुलेशन पर बोझ हो रहे हैं, जबकि 80 परसेंट, पचासी परसेंट से ज़्यादा माइंस और मिनरल्स हम देते हैं। हमारे कारण ये देश है सर, चाहे वो झारखंड हो, छत्तीसगढ़ हो, उड़ीसा हो, वेस्ट बंगाल हो, मध्य प्रदेश हो, यदि हम नहीं हो तो शायद इस देश की इकोनॉमी जो है नहीं बढ़ पाए। आज भी मैं दावे के साथ कहता हूं सर कि ये रेलवे यदि चल रहा है तो 40 परसेंट से ज्यादा रेवेन्यू केवल और केवल अकेला झारखंड देता है, अकेला झारखंड देता है। हमारा इस देश को बढ़ाने में, आगे चलाने में जो है बहुत बड़ा योगदान रहा है। लेकिन सर हमारे बच्चों को नौकरी, आज माननीय मोदी जी ने चतुर्थ वर्ग में सारे जो इंटरव्यू हैं, साक्षात्कार हैं, उसको बंद कर दिया। थर्ड, जो थर्ड और फोर्थ में जो कि तृतीय वर्गीय वर्गीय श्रेणी के कर्मचारी थे, जो चतुर्थ वर्गीय श्रेणी के कर्मचारी हैं, उसमें अब किसी को जो है इंटरव्यू देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन सर क्या हुआ इसमें, इस whitepaper में है लैंड फॉर जॉब स्कीम, इसमें लिखा हुआ है। मैं whitepaper के अलावा जो ये है ना, ये बाइबिल है मेरे लिए, रामायण है, महाभारत है, इसके आगे जो है मैं कहीं नहीं जाऊंगा। मैं केवल ये बताऊंगा कि आपने किस तरह से लूट राज किया और किस तरह से ये इंडी गठबंधन एक लुटेरों का जो है एक गठबंधन बन गया है। उसमें मैं आपको बताऊं, घमंडिया गठबंधन जो है, आप ये समझें, उसमें जिन बच्चों ने पैसा दिया उनकी ही नौकरी लगी सर। जो बच्चे के मां पिताजी पैसा देने की स्थिति में नहीं थे, उनका जो है जमीन, उनका जमीन जबरदस्ती लिखवा लिया गया, अपने नाम से लिखवा लिया गया, सेल कंपनी बना ली गई। इसी दिल्ली से लेके बॉम्बे तक और बाहर तक जो है आलीशान जो है उन्होंने मकान खरीद लिया सर। बच्चों की जिंदगी बर्बाद हो गई। आज उनके मां बाप जो है करा रहे हैं। ये स्थिति है सर। और उस कारण से हमारे बिहार में ऐसा हुआ कि वो व्यक्ति जेल गया। आज भी जो चार्जशीट चल रही है, मुझे लगता है कि पूरा का पूरा परिवार जेल जाएगा। क्या इसी तरह की अर्थव्यवस्था बनाना चाहते हैं आप? अर्थव्यवस्था छोड़कर गए जो एक करप्ट अर्थव्यवस्था थी। 40 साल में आपने जो देश का विकास होना चाहिए उस विकास को नहीं किया। 10 साल जो आपका शासन रहा दो हज़ार चौदह, चार से लेकर 2014 तक, वो केवल और केवल लूट का इतिहास है। ये इस देश को जानने की आवश्यकता इसीलिए है कि उस वक्त जब हम सरकार में आए तो आज वो एक ट्रांसपेरेंट सरकार देख रहे हैं, भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देख रहे हैं, वो माननीय मोदी जी के विकास को देख रहे हैं, वो रेल देख रहे हैं, वो एम्स देख रहे हैं, वो ऐसी स्थितियां देख रहे हैं जिसमें लगता है कि अमेरिका और लंदन हमसे पीछे हो जाएगा। वो ऐसी अर्थव्यवस्था देख रहे हैं जो आज पांच नंबर पर है और तीसरे कार्यकाल में हम तीसरे स्थान पर पहुंच जाएंगे। लेकिन उनको ये नहीं पता है कि जब माननीय मोदी जी आए किस तरह की अर्थव्यवस्था लेकर आए। लोगों को खाने के लिए पैसा नहीं था, लोगों को सरकारी कर्मचारी को देने के लिए पैसा नहीं था। और किस कारण से था? तो कोई भी स्कैम ऐसा नहीं था, चाहे वो टू जी हो, चाहे वो कोलगेट हो, चाहे वो आदर्श स्कैम हो, चाहे वो ट्वेंटी एट्टी हो, चाहे वो डिफेंस का घोटाला हो, सारे स्कैम को यदि मिला लीजिए तो 2004 से लेके 2014 तक इस सरकार ने बैंक के स्कैम से लेके सारे तक लगभग लगभग 60 लाख करोड़ का स्कैम किया था। ये सारे पैसे ब्लैक मनी के तौर पर स्विट्जरलैंड से लेके टैक्स हेवन तक में जो है जमा है सर। जो पनामा पेपर से लेके पेंडोरा पेपर तक आ रहा है, वो ये बता रहा है कि 2004 से लेके 14 तक किस तरह की अर्थव्यवस्था को हमने जन्म दिया है। इसीलिए ये सब जानने की आवश्यकता थी। हम शुक्रगुजार हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस पर चर्चा कराकर इस देश को बताने का प्रयास किया कि हम बहुत ही बहुत ही सलीके से इस देश को बचा के लाए हैं, राम राज्य स्थापित करने आए हैं, राम हजार साल के बाद आए हैं। हम माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति शुक्रगुजार हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। आप जीते रहिए, आपकी जिंदगी बढ़ती रहे और जब तक आप जीते रहें इस देश के प्रधानमंत्री रहें, यही हमारी कामना है। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत।
Shri V Kalanidhi ji.
Uh, sir, thank you very much for giving me an opportunity to speak on this white paper on the Indian economy, sir. Sir, uh, this title, White Paper on the Indian Economy, uh, has got me surprised because when you talk about white paper on Indian economy, what time frame are we talking about? So they are talking only about the last 20 years. I would like to highlight what has been the status of the Indian economy probably pre-independence period onwards. If you look at the Mughal period, we boast saying that the India had about 25 to 30% of the world's GDP, sir. Subsequently, even when the Mughals were ruling here, they ensured that the wealth of the country stayed in the country and we were a prosperous nation, sir. But subsequently, during the British rule, we were systematically looted, where 1947, when we got our independence, India's GDP was only about 1% of the world's GDP, sir. Since then, from 1947, our uh, late uh, Prime Minister, Honorable uh, Jawaharlal Nehru, he was having the biggest challenge of nation building, sir. When we got our independence, there were so many countries which raised aspirations. They said, India will not stay as a nation. It will soon integrate. This was the criteria under which the government was functioning at that point in time. And you also know that the number of wars we had earlier with Pakistan and with China, all these things had to be taken care of. And at that.